आर्ट इंसिटूट की ये धर्ती बहात ही पावन है और ये फुलाट अन्हाल और सौमभी कानन्द मार्ग जिस धर्ती को अनुग्रिहित किया भारत की कृशी ने देड़ सो साल पहले जन में उस महापुर्ष की जयन सार्थ शताब दी जब पूरा विश्व मना रहा है और सितंबर के माहा में अठारा सो तिरान्वे में जब उस महापुर्ष निसे धर्ती से अमरीका की से धर्ती से भारती धर्म दर्शन अध्यात्म रसंस्कृति का संदेश पूरे विश्व को दिया और अईतिहासिक खषणों को हम याद कर रहे हैं और याद इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हमें कोई ओप्चारिकता निभानी हैं बलकि स्वामी विवेका अनंद के सपनों का भारत और उनके सपनों की दुनिया हमें बनानी है तो मेरे साथ एक बार आप हाथ उठा करके स्वामी विवेका अनंद की जैगोश के नारे लगाएंगे स्वामी विवेका अनंद की रिश्यों की भूमी भारत की कर्म भूमी अमरीका की धर्ती माता की बंदे भाईए और बहनों दो शब्दों की महिमा और उसमें पूरी भारतिये संस्कृती को समेट करके इसी पवित्र प्रागण से संदेश दिया था स्वामी विवेका अनंद ने sister and brothers मात्रियदों शब्द नहीं है इन शब्दों में संपोन भारतिय संस्कृति का मानों समावीश है और हमारे गुजरात में तो सारे रिस्ते बाद में है पती बाद में पत्नी बाद में पिता बाद में माँ बाद में बदा बाईयों बेनों होईचे किसी ने पूछा गुजरात में आपकी पती का क्याना है मैं बोला पंकच भाई बोले मैं आपकी पती का नाम पूछ रहाऊं अपने भाई का ने भाई और बहन में एक विश्व बंधुद्व है अयम निजह परोवीती गणान अलगुचेत साम उधार चरिता नाम तुवसोधै वुकटुम्बुकुन और आज पूरी दुनिया जब राजनेतिक संघर्षों सांप्रदायक उनमाद जंग वार के दोर से गुजर रही है पूरी दुनिया में संसादनों और संपत्ति पर एक आधिकार करने का एक वार चला हुआ है और उसमें न्याय का गला घुट रहा है आज जब पूरे विश्व में अध्यात्मबाद और मानोतावाद के उपर बाजारवाद पूजिवाद उभोकतावाद हावी हो गया है और इंसाफ का और सत्य का गला घुट रहा है जब पूरी दुनिया में आधुनिक्ता पूरी दुनिया में जब आधुनिक्ता के नाम पर आजादी के नाम पर अनईतिक योन सम्मन्द फी सेक्स और असयम का महिमा मंडन करके मनुश्यता को पुष्टा की और धकेला जा रहा है लोक्तांत्रिक मुल्यों को ताग पर रख करके अलोक्तांत्रिक तरीके से सत्य न्याह मानवता इसको हाशे पर रख करके पूरी दुनिया को कुस्ताकत वर मुल्क अंडेमोक्रेटिक तरीके से रूल करने की नाकाम कोशिश कर रहे है चाहिए World Bank हो चाहिए IMF हो चाहिए UN हो चाहिए WTO हो Health, Education सभी ख्षेत्रों में कुछ देश पुरे वर्ल्ड को Undemocratic तरीके से लीड करने की कोशिश कर रहे है ऐसे में जबकि पूरी दुनिया भोतिक संघर्षों के दोर से तो गुजर ही रही है स्वामी विवेकानन्द ने इसी धर्ती पर इसी माह में 120 वर्ष पहले कहा था मैं यहां अमरीका में धर्मांतन करने के लिए निया आया हूं धर्मका उपदेश करने के लिए आया हूं और इसी धर्ती पर स्वामी विवेकानन्द ने कहा था कि मैं अपने अमरीका के और यूरोप के और दुनिया के उन तमाम लोगों से भी आवभान करता हूं कि धर्मांतन का जो कुचकर चल रहा है इसको बंद करके लोगों को एक अच्छा इंसान बनने की सिक्षा दे मैं अपने शब्द नहीं कह रहा हूं महामानों के शब्दों को दोहरा रहा हूं कि मैं अमरीका की धर्ती पर धर्मान्तन करने के लिए नहीं आया हूँ धर्म का संदेश देने के लिए वेदान्त का संदेश देने के लिए वेदों का विश्व बंधुत्व का संदेश देने के लिए आया हूँ मैं यहाँ धर्मान्तन करने के लिए नहीं आया हूँ यदि स्वामी विवेकानंद के उन उपदेशों और संदेशों पर ध्यान दिया गया होता और जो धर्मांदता पूरी विश्व में आज चल रही है उसके उपर अंकुष लगाया होता तो 9-11 की घटना यहाँ पर नहीं होती आज ही के इनी इसी माह में जो उन्होंने इस धर्ती पर से संदेश दिया था मैं उन्ही के शब्दों में इसको दोराना चाहता इस मंच से उन्होंने कहा था सामप्रदाइकता, हट धर्मिता और उनकी विवत्स वंशधर धर्मांदता इस संदर पृत्वी पर बहुत समय तक राज्य कर चुकी है वे पृत्वी को हिंसा से भरती रही है उसको बारंबार मानवता के रक्त से नहलाती रही है सब भेताओं को विध्धन्स करती रही है और पूरे पूरे देशों को निराशा के गर्त में डालती रही है बीच साल पहले वी जो कहा था उसको फिर मैं कह रहा हूँ, उसी महापुर्ष के संकल्पों और सपनों को आपकी बीच में रख रहा हूँ, पर अब उनका समय आ गया है, मैं आंतिक रूप से आशा करता हूँ, कि आज सुबह इस सभा के सम्मान में जो गंटा धुनी हुई है, वे समस्त धर्मान धता का, तलवार वे लेखनी के द्वारा होने वाली सभी उत्पीडनू का, तथा एक ही लक्ष की और अग्रसर होने वाले महनूँ की पारिश परिकटा का, मृत्यू निनाद सिद्ध होगी, ये बात उस महामानों ने जो दोहराई थी, यदि ध्यान दिय होता उनके इस संदेश पर, तो आज पूरी दुनिया में सामप्रदाईक युद्ध ना होता, किसी एक देश की घटना की में बात नहीं कर रहा हूँ, पूरी दुनिया की राजनेतिक ताकते, जादा से जादा सुविधाएं, संसाधन, संविध्धी, प्रास्पेरीटी, ब पूरी दुनिया में सकते हो, उसके लिए हमें सत्य का, मानवता का, न्याय का, गला घोटना पड़े तो भी हम तयार हैं, यहां चांद पर इसलिए नहीं जा रहे हैं लोग, कि चांद से उनके जीवन में को शीतलता आएगी, मंगल पर इसलिए नहीं जा रहे हैं, कि उनके भोग करने के लिए ऐसे पांच पृत्वी और चाहिए, इसलिए पहले सी ढूंड रहा है कि मंगल पर मेरा अधिकार हो जाए, चंद्रमा पर मेरा अधिकार हो जाए, उत्तर और दक्षनी धू की बर्फों के उन पहड़ों को भी बाट दिया गया है, कि इसमें जो संसाधन म द्वारा जो पूरी दुनिया में अपनी भोति को, भूख को मिटाने की जो विवित्स कोशिशे चल रही हैं, क्योंकि सारी दुनिया की संपत्य और संब्रिद्धी एक भी विक्ति को मिल जाए, तो उसके त्रिप्ति के लिए पर्याप्त नहीं होती, लेकिन जो हमारे का अधिकार करने का वार, और दूसरी तरफ सारी दुनिया की सबसे बड़ी समस्या क्या है?